Hello friends, welcome back to my channel. आज हम वीडियो में 34 size double katori blouse की stitching के साथ साथ बाजू में कपड़ा कम रहे तो कैसे ज्वाइंट करनी है और फिनिशिंग के साथ इसकी फिटिंग कैसे करनी है देखेंगे। अगर आप इसकी कटिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, देख लीजिए। चलिए अब stitching स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कटोरी को ज्वाइंट करेंगे। पहले ये कटोरी का जो नीचे वाला पार्ट है उसको हम फोल्ड करेंगे, ऐसे बीच में से फोल्ड कर देंगे। और यहाँ पे देखिए पॉइंट सेवन फाइव पे एक निशान लगाएंगे। यहाँ पे पॉइंट सेवन फाइव मतलब एक इंच से थोड़ा सा कम, और यहाँ से ऐसे तिरछे में एक सिलाई ऐसे लगाएंगे और ऊपर हाफ इंच सिलाई के लिए छोड़ देंगे यहाँ पे। तो आप हाफ इंच भी लगा सकते हो क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा थोड़ा देने से पॉप अच्छा आएगा, इसलिए मैं पॉइंट सेवन फाइव पे ये स्टिच कर रही हूँ। तो यहाँ से हम एक सिलाई कर देंगे। इसके बाद हम कटोरी का ऊपर वाला हिस्सा के साथ इसको जॉइंट करेंगे और यहाँ पे भी आप हाफ इंच मार्जिन दे के आपको सिलाई करनी है। अगर हाफ इंच से कम भी रहेगा ना तो भी हमारा कटोरी अच्छा नहीं, इसका शेप अच्छा नहीं बनेगा। तो इसलिए आप ध्यान रख के हाफ इंच का स्टिच यहाँ पे ज़रूर कर कीजिए। देखिए ये हमारा कटोरी जॉइंट हो गया। देखिए इसका शेप। और ये जब हम एस पट्टी के साथ अब जॉइंट करेंगे, आप कभी भी एस पट्टी के साथ जॉइंट करने से पहले आप एक बार इसको नाप के देख लीजिए, क्योंकि आपका कभी-कभी छोटा बड़ा भी होता है। हमारा यहाँ पे छोटा बड़ा नहीं होगा, परफेक्ट फिटिंग हुआ है, सॉरी परफेक्ट कटिंग हुआ है। तो यहाँ पे हम इसको पहले आप जब भी सिलाई करेंगे तो कटोरी को हम ऊपर रख के सिलाई करेंगे। देखिए कभी-कभी क्या होता है, हमारा जब कॉटन का कपड़ा प्योर कॉटन रहता है तभी थोड़ा छोटा बड़ा होने का थोड़ा चांस रहता है, तभी थोड़ा सा हम हल्का सा खींच लेते हैं। बाकी कोई भी कपड़ा वो ऐसे भी सिलाई करते टाइम थोड़ा बहुत खींच जाता है। तो देखिए अगर थोड़ा सा छोटा बड़ा होता है तो कोई दिक्कत नहीं, हम उसको कटिंग कर देंगे। देखिए यहाँ पे हमारा जैसे थोड़ा सा हल्का सा छोटा यहाँ पे हमारा कटिंग कर दिए, थोड़ा सा बड़ा था। तो देखिए हमारा कटोरी का शेप कितना अच्छा हुआ है। अब इसको हम बेल्ट के साथ जॉइंट करेंगे। देखिए कपड़ा मेरा ज़्यादा था इसलिए मैंने बेल्ट को डबल कर दिया है। तो यहाँ पे हमारा बेल्ट की सिलाई सीधा होगा, एकदम से सीधा से हम एक सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे हम बेल्ट की जॉइंट कर देंगे। तो ये जॉइंट के बाद हम फिनिशिंग के लिए ये जो बेल्ट जॉइंट की है यहाँ पे देखिए थोड़ा सा कटिंग कर दिए और फिनिशिंग के लिए हम बेल्ट को, बेल्ट के जो ऊपर है एक सिलाई और लगा देंगे।
ये देखिए दोनों पार्ट का हमने सिलाई कर लिया। अभी ये हुक पट्टी आई पट्टी लगाने से पहले इसको अच्छे से माप लेंगे, हमारा बराबर होना ज़रूरी है। और थोड़ा सा इधर से देखिए, थोड़ा सा तिरछा था, सीधा नहीं था, तो मैंने यहाँ पे कटिंग कर दिए हैं। देखिए यहाँ पे मैंने कटिंग कर दिया है। अभी क्या करेंगे, देखिए अच्छे से इसको फिर से नाप लेंगे। हमारा ये बराबर होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप हुक जब लगाएंगे तब आपको दिक्कत आएगी। तो हुक पट्टी के लिए देखिए मैंने ये ढाई इंच का कपड़ा लिया है, तो यहाँ पे हमें एक ऊपर हाफ इंच छोड़ देंगे और नीचे हाफ इंच छोड़ के एक सिलाई हम कर देंगे। देखिए यहाँ पे ऊपर हाफ इंच छोड़ दिया और नीचे हाफ इंच रख के कटिंग कर देंगे। और यहाँ पे भी देखिए एक सिलाई ऐसे करके और ये जो हाफ इंच नीचे छोड़े थे इसको फोल्ड कर देंगे अंदर को। अभी ये हुक पट्टी अंदर को फोल्ड होता है, तो इसको अंदर दबाते हुए फोल्ड करते हुए एक सिलाई सीधा लगा देंगे। और जो हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया था ऊपर के लिए, तो इसको हम कटिंग कर देंगे। अभी आई पट्टी लगाएंगे। आई पट्टी के लिए मैं यहाँ पे साढ़े चार इंच का कपड़ा लिया है और इसको भी हम डबल फोल्ड करेंगे। और वो हुक पट्टी ब्लाउज के सीधे साइड हुआ था और आई पट्टी ब्लाउज के उल्टे साइड में करेंगे, तो यहाँ से भी हाफ इंच हम छोड़ देंगे और एक सिलाई हम कर देंगे, एक सीधा सिलाई हम कर लेंगे। और नीचे हाफ इंच छोड़े थे, ऊपर भी हम हाफ इंच छोड़ देंगे और बाकी का जो कपड़ा है हम कटिंग कर देंगे। इसको देखिए यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे और आपको जितनी चौड़ी पट्टी चाहिए उसी हिसाब से आप इसको फोल्ड करेंगे आई पट्टी के लिए। बस आपका सिलाई जो है वो दिखना नहीं चाहिए। और ऊपर जो हाफ इंच रखा है उसको हम कटिंग कर देंगे। ये, ये हमारा हुक पट्टी आई पट्टी तैयार है। फिर भी एक बार और हम माप के देख लेंगे। देखिए अगर थोड़ा सा हल्का सा छोटा है, बड़ा है, तो इसको हम कटिंग कर देंगे। देखिए ये हमारी कंप्लीट हो गई। और बैक साइड की गला हमने कटिंग किया है। अभी इसमें जो तो ये होता है टक्स लगता है, हमने टक्स लगा दिया। अभी टक्स लगाने के बाद हम इसमें कमर पट्टी जॉइंट करेंगे। तो दो इंच का मैंने कपड़ा कटिंग किया है, इसको हम डबल करेंगे और एक सीधा सिलाई यहाँ पे लगा देंगे। सीधा सिलाई लगाने के बाद ये जो पट्टी के ऊपर और एक सिलाई लगा देंगे।
फिर इसको फोल्ड करके अच्छे से प्रेस कर देंगे, फिर यहीं पे हमारी तुरपाई होगी। देखिए ये दोनों, ये बैक साइड भी कंप्लीट है, बाद में हम गला बनाएंगे और इसको हम माप के देखेंगे हमारा बराबर है कि नहीं। दोनों साइड रखेंगे और माप देंगे। फिर हम ही कंधा ज्वाइंट कर देंगे। कंधा ज्वाइंट करने के बाद गले के लिए हम तिरछे में उरेब कपड़ा, जैसे उरेब काटते हैं ना, तो पाइपिंग आप चाहे लगाओ या तुरपाई करो, तो इसलिए हमने तिरछे में कपड़ा कटिंग किया है। डेढ़ इंच का कपड़ा मैंने कटिंग किया है और ये ऐसे तिरछे में जॉइंट होगा। जॉइंट करने के बाद हम इसको देखिए किस तरह से लगा रहे, हाफ इंच ऐसे रख देंगे और इसको अंदर फोल्ड करेंगे। अंदर फोल्ड करते हुए सिलाई करेंगे और यहाँ पे खींचने की हमें ज़रूरत नहीं, हम पूरे गले पे एक सिलाई लगा देंगे। थोड़ा थोड़ा मार्जिन रखते हुए हम इसको स्टिच कर देंगे। और लास्ट में जैसे हमने फर्स्ट में हाफ इंच छोड़ा था, फोल्ड किया था अंदर को, अभी लास्ट में भी हमें ऐसे ही करना है। हाफ इंच अंदर को फोल्ड कर दिए हम। फिर इसको हम पलट देंगे। देखिए इस तरह से होगा। यहाँ पे सीधा सिलाई ये पट्टी के ऊपर एक लगानी है, चाहे आप तुरपाई करो चाहे आप हेम ये आप कुछ भी करो। तो यहाँ पे हम थोड़ा कट लगा देंगे। कट लगाने से हमारा गला अच्छे से पलट जाएगा। देखिए यहाँ पे आप ऐसे पाइपिंग भी लगा सकते हो, तुरपाई भी कर सकते हो। मैं एक सिलाई मैं यहाँ पे तुरपाई कर रही हूँ, सॉरी मैं यहाँ पे पाइपिंग लगा रही हूँ। देखिए अभी बाजू, बाजू पे हमारी कपड़ा कम था तो हम इसमें जॉइंट कैसे करेंगे, तो बाजू की लंबाई आप कटिंग वीडियो देखने से आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे साढ़े सात इंच है, हमें नौ इंच चाहिए, तो यहाँ पे हाफ इंच हमारी सिलाई में चली जाएगी, तो सात इंच रहा और दो इंच हमें एक्स्ट्रा जॉइंट करना है, तो ढाई इंच हम जॉइंट कर देंगे। तो थोड़ा हम ज़्यादा करेंगे, ज़रूरत पड़ेगा तो बाद में कटिंग कर देंगे। तो दोनों साइड में अभी हम कपड़ा जॉइंट करेंगे। तो देखिए हम किस तरह से कपड़ा जॉइंट कर रहे हैं। ये कटिंग हम बाद में करेंगे, जो हमारा आर्मोल साइड में जो कटिंग होगी। तो हम पहले क्या करेंगे, ये देखिए दोनों साइड के लिए मैंने कपड़ा रखा है, तो इसको हम जॉइंट कर देंगे। जैसे इधर साइड जॉइंट किया वैसे ही उधर साइड भी जॉइंट कर देंगे। देखिए दोनों साइड जॉइंट हो गया और एक्स्ट्रा कपड़ा जो था हम इसको कटिंग कर दिए हैं। देखिए इस तरह से हमने दोनों बाजू कटिंग कर देंगे और नाप लेंगे हमारा नौ इंच है कि नहीं। देखिए हमारा बिल्कुल परफेक्ट नौ इंच आ रहा है। तो अभी ये दोनों पार्ट को हम इकट्ठा करेंगे और आर्मोल का जो है हम देखिए माप लेंगे। देखिए यहाँ से हमारा जो मोहरी है निशान लगा देंगे और डेढ़ इंच हमने एक्स्ट्रा लगा के जो एक्स्ट्रा कपड़ा है, नहीं तो हम जब सिलाई करेंगे हमें दिक्कत होगा, तो इसीलिए हम कटिंग कर दिए हैं। तो अभी क्या करेंगे, आर्म होल का जो गोल शेप होता है उसको भी हम कटिंग कर लेंगे।
देखिए किस तरह से मैं कटिंग कर रही हूँ। यहाँ से ढाई से तीन इंच के बीच में एक निशान लगा के यहीं से हमारा ये कटिंग हो जाएगा। ये हो गया हमारा स्लीव की कटिंग। तो अभी इसका जो मिडिल पॉइंट है हम इसको एक निशान लगा देंगे, नहीं तो एक कट लगा देंगे। लगाने के बाद देखिए यहाँ पे कंधे पे हमें इसको लगाना है। इसको इसी तरह से सीधे इस एक सिलाई हम ऐसे लगा देंगे। जैसे इधर साइड लगाया उधर साइड भी हम ऐसे ही लगा देंगे एक सिलाई। देखिए हमने दो बाजू का लगा दिया, स्टिच कर दिया है। अभी क्या करेंगे, लगाने के बाद हम यहाँ से फिनिशिंग देने के लिए यहाँ से हम माप लेंगे। हमारा बराबर होना बहुत ज़रूरी है। ब्लाउज की सीधी तरफ, सीधी तरफ हमें हाफ इंच मार्जिन रख, हाफ इंच में एक सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद देखिए हमने उसको पलट दिए हैं। पलटने के बाद देखिए कोई भी धागा नहीं निकला है, हमारा कोई पीको मशीन नहीं है, फिर भी हमारा सिलाई कितना फिनिशिंग आ रहा है। और यहाँ पे भी और एक सिलाई लगाने के लगा देंगे। ये फिटिंग के पहले ही हमें इसको करना है। देखिए चाहे आप अस्तर वाला में ये ज़्यादा आपका काम का चीज़ है, तो ये हमें कर लिया। अभी हम फिटिंग का निशान लगाएंगे। फिटिंग का क्या करें, हमारा ये देखिए ये हमारा आई पट्टी है, यह हमारा ज़्यादा यहाँ पे जॉइंट है, तो इसको छोड़ के हमें निशान लगाना है। तो हमारा जितना भी हमारा जैसे ये 34 साइज़ का है, तो यहाँ से देखिए मैं कहाँ से निशान लगा रही हूँ, साढ़े आठ इंच, 34 का एक चौथा हिस्सा साढ़े आठ, और ये हमारा साढ़े सात है हमारा कमर। तो मैं कहाँ से निशान लगा रही हूँ देखिए। अभी बाजू का है साढ़े पाँच इंच। इस तरह से देखिए हमारा लाइन भी सीधा आ रहा है। तो इसी तरह से हम उधर साइड भी निशान लगाएंगे, लेकिन वहाँ पे हुक साइड पे हमारा कोई भी जॉइंट नहीं है, तो इसीलिए हमारा निशान पूरा फर्स्ट से ही लगेगा निशान। देखिए यहाँ से ही हमारा पूरा निशान लगेगा और हम यहीं से हमारी सिलाई भी हो जाएगी।